हेलो फ्रेंड, सरकारी और विदेश नौकरी के डेली अपडेट चानने के लिए मेरे चैनल हंट लेटिस्ट गुवर्मेंट एंड गल्स जोब को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करतें ताके आपको जोब्स रिलेटेड नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले और आपसे कोई भी जोब निस ना हो तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो आज का वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ वीजा कैसे चेक करते हैं आज मैं बताऊंगा यूएस का वीजा ओनलाइन कैसे चेक करते हैं यूएस वीजा कितने टाइप का होता है पासपोर्ट और अप्लिकेशन केस नंबर से कैसे चेक करेंगे आपका वीजा प्रोसेसिंग में है या इसू हो गया है आप वीडियो को लास्ट तक देखें मैं स् करने से पहले मैं आपको यूएस वीजा का सेंपल दिखा देता हूँ यूएस वीजा दिखता कैसा है यह देखें यह यूएस वीजा का सेंपल है इस तरह का यूएस वीजा दिखता है जब आप यूएस के लिए ओनलाइक वीजा अपलाई करेंगे अपलाई करने के बाद के सामने एक confirmation page open होगा जिसमें आपका application ID होगा जिसको case number भी बोलते हैं जिसके थुरू आप चेक कर सकते हैं आपका visa status तो चलिए मैं अब आपको बताता हूं कैसे visa check करते हैं और कितने type का visa होता है आप अपने laptop या mobile में browser open कर ले गूगल में आप type करें how many types of US visa यह आप देख सकते हैं 185 different types of US visa होता है तो आप नीचे आ करके check करेंगे apply for a US visa know your visa type तो इस पर क्लिक करना है आपके सामने एक web page open हो जाएगा common non immigrant visa यहाँ पर आप देख सकते हैं business tourist visa है, visa type है, visa fees है, work visa है, type है, student visa, type, fees, exchange visitor visa, transit ship crew visa इस तरह से आप check कर सकते हैं US visa कितने type का होता है और कितना fees लगेगा visa apply करने में चलिए मैं अब बताता हूं visa status कैसे check करेंगे Google में US visa check type करेंगे आपको apply for a US visa track my passport पर क्लिक करना है आप देख सकते हैं visa status check का एक page open हो गया है, यहाँ पर आपको non immigrant visa पर select करना है, उसके बाद आपको location इंटर करना है, आपने visa के लिए कहां से apply किया है उसके बाद application ID और case number इंटर करना है, आपको यहाँ पर आपका case number और application number मिलेगा आपको इसको इंटर करना है, उसके बाद capture इंटर करना है, capture इंटर करने के बाद submit पर क्लिक करना है, आप देख सकते हैं submit करने के बाद आपके laptop या mobile में इस तरह का page open हो जाएगा, जिसमें लिखा होगा non-immigrant visa application issue, application ID और case number, case created date, case last date, इस तरह से आप visa चेक कर सकते हैं, अगर आपका visa processing में होगा या आपका visa reject हो जाएगा तो किस तरह से दिखेगा, मैं आपको एक sample दिखाता हूँ, अगर आपका visa refuse हो जाएगा, तो यहाँ पर refuse लिख कर आएगा, और अगर आपका visa processing में होगा, तो यहाँ पर administrative processing लिख करके आएगा, इस तरह से आप check कर सकते हैं, US visa का status, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है, तो आप मेरे चैनल को subscribe करें, वीडियो को like और share करना ना भूलें, thank you